आपका आपके अपने YouTube channel पर दोस्तों rpsc फर्स्ट ग्रेड भर्ती के रिजल्ट को जारी करने को लेकर इस वीडियो दोस्तों हम डिस्कस करेंगे। rpsc फर्स्ट ग्रेड के ग्रुप ए व ग्रुप बी के रिजल्ट को जो विषय हैं दोस्तों उन विषयों के रिजल्ट को जारी करने को लेकर group A, group B, group C, group D पांच ग्रुपों में पेपर का आयोजन किया गया था, जिसमें कि 26 विषयों का पेपर हुआ था। तो rpsc फर्स्ट ग्रेड में जो ग्रुप ए व ग्रुप बी की विषय हैं उनका परिणाम पहले जारी होगा। इसके बाद नई भर्ती को लेकर भी बात करने वाले हैं दोस्तों। नई भर्ती को लेकर शिक्षा मंत्री बी डी कल्ला ने क्या घोषणा की है, चौंतीस हज़ार पदों पर नई भर्ती आने वाली है, जिसमें first grade, second grade, third grade की भर्ती की घोषणा भी की गई है। और इसी के साथ दोस्तों आपको ज्वाइनिंग कब तक मिलेगी, कट ऑफ क्या रहेगी, पूरी अपडेट वीडियो मिलने वाली है। तो वीडियो को आप पूरा जरूर देख लेना। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। आज राधे मीना की तरफ से ट्वीट भी आया कि आज दोपहर बाद rpsc की स्कूल व्याख्याता भर्ती 2022 के ग्रुप ए की विषयों का परिणाम जारी होंगे। तो राधे मीना की तरफ से ट्वीट किया गया है। हालांकि अभी तक रिजल्ट नहीं आया है, हो सकता है देर रात तक रिजल्ट आए और कल भी आपके दोस्तों नतीजे जारी होंगे, क्योंकि rpsc ने अभी दो विषयों का ही परिणाम जारी किया है। छात्रों ने लगातार मांग की थी, उसके बावजूद सिर्फ दो विषयों का ही परिणाम जारी किया गया है, जबकि थर्ड ग्रेड का रिजल्ट भी किसी भी समय दोस्तों या किसी भी दिन रिजल्ट जारी हो सकता है। थर्ड ग्रेड का रिजल्ट लगभग तैयार हो चुका है। तो जो ऑफिशियली वेबसाइट है दोस्तों वहाँ पर आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा। टोटल 6000 पदों पर ये भर्ती करवाई गई थी अक्टूबर के महीने में, और अब दोस्तों इसका जो रिजल्ट है वो दुगना के हिसाब से जारी किया जा रहा है, यानी कि 12,000 विद्यार्थियों को सब्जेक्ट वाइज पास किया जाएगा। जितनी आपकी पोस्ट है सब्जेक्ट में उसके डबल विद्यार्थी पास हो रहे हैं दोस्तों। और rpsc के द्वारा दो विषयों के परिणाम जारी करने के बाद अन्य विषयों के रिजल्ट जारी नहीं करने की वजह से छात्र लगातार परेशान हैं। इस कैटेगरी में दोस्तों काफ़ी सारी कैटेगरी जिनमें 40% भी छात्र नंबर नहीं ला पाए हैं, तो यहाँ पर 40% का जो क्राइटेरिया रख दिया गया था। ऐसे में दोस्तों काफ़ी जगह यहाँ पर खाली भी जाने वाली है। पहला पेपर जीके का 150 अंक का था जो आपका कॉमन पेपर था। दूसरा पेपर संबंधित विषय का था जिस विषय से आपने आवेदन किया था 300 अंकों का। तो दोनों ही पेपरों में आपको चालीस चालीस परसेंट जनरल के छात्रों को लाने होते थे। एस सी एस टी को 5% की छूट दी जाती थी, यानी कि कैटेगरी के पहले पेपर में 52 नंबर, दूसरे में 105। तो इस प्रकार से आपको इसमें नंबर लाने होते थे। और वहीं ओबीसी जनरल के लिए चालीस चालीस परसेंट के हिसाब से लगभग 180 नंबर आपको इसमें लाने होंगे। और एस सी एस टी को लगभग एक सौ सत्तावन, एक सौ अट्ठावन के आसपास नंबर लाने होंगे। ये आपके मिनिमम क्वालिफिकेशन थी। इसके बाद आपकी कट ऑफ बनेगी। कट ऑफ दोस्तों ज़्यादा नहीं गई है, जैसा कि मैंने आपको बताया था उतने उसके आसपास ही कट ऑफ गई है। अभी ग्रुप ए व ग्रुप बी की जो विषय हैं उनका परिणाम एक साथ जारी किया जाएगा। तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना दोस्तों, क्योंकि परिणाम आते ही मैं आपको सबसे पहले अपडेट करूंगा। अभी बायोलॉजी फिजिक्स का रिजल्ट आया, बाकी आपका commerce, drawing, agriculture, geography, history, Hindi, political science, English, Sanskrit, chemistry, home science का रिजल्ट अभी आना बाकी है। तो आज को इतना ही दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।